नमस्कार मेरे नौजवान साथियों, कैसे हैं आप सब? आशा करते हैं आप सभी स्वस्थ और प्रसन्न होंगे तथा लगातार सीख रहे होंगे। मैं Prem, assistant professor, PSM PG college, geography department Kannauj, आपका स्वागत करते हैं अपने YouTube channel geography with Prem में। दोस्तों, GIS यानी जियोग्राफिकल इंफॉर्मेशन सिस्टम के अंतर्गत हमने आपसे पिछले वीडियो में चर्चा की थी कि GIS होता क्या है और GIS और रिमोट सेंसिंग में प्रमुख अंतर क्या है और GIS में डाटा के स्रोत कौन-कौन से हैं और इन डाटा को प्राप्त करने के तरीके कौन-कौन से हैं, इस पर हमने चर्चा की थी आपसे। ठीक है, चलिए आज हम देखते हैं कि GIS का विकास कैसे हुआ, यानी कि इसकी हिस्ट्री क्या है। तो चलिए शुरू करते हैं आज का लेक्चर। भौगोलिक सूचना प्रणाली का इतिहास यानी historical development of GIS. GIS का फुल फॉर्म आपको पता है, जियोग्राफिकल इंफॉर्मेशन सिस्टम। दोस्तों यहाँ पे बता दें कि GIS के जनक या फादर या पिता किन्हें कहा जाता है, तो उनका नाम है डॉक्टर रोजर टॉमलिंसन। ठीक है, इनका जन्म 1933 में हुआ और इनका जो देहांत है 2014 में हुआ। तो आपको याद रखना है GIS के पिता किसे कहा जाता है, रोजर टॉमलिंसन को कहा जाता है। और क्यों? क्योंकि उन्नीस सौ बासठ में टॉमलिंसन ने created the Canada geographic information system यानी CGIS का निर्माण किया था, इसलिए इन्हें GIS का पिता कहा जाता है। ठीक है, चलिए आगे देखते हैं। तो भौगोलिक सूचना प्रणाली यानी कि GIS का इतिहास जटिल और विकसित होते हुए विज्ञान और प्रौद्योगिकी की प्रगति से जुड़ा है। यानी कहने का मतलब है कि इसका जटिल भी है विकास और विकसित भी है, और जैसे जैसे विज्ञान और टेक्नोलॉजी यानी टेक्नोलॉजी का यानी प्रौद्योगिकी का विकास होता गया, प्रगति होती गई, वैसे वैसे GIS की भी प्रगति होती गई, यानी उसका विकास होता गया। ठीक है, GIS की उत्पत्ति भूगोल, सर्वेक्षण, मानचित्रण तकनीकों से हुई है। यानी GIS की उत्पत्ति कहाँ हुई है, तो भूगोल, सर्वेक्षण और मानचित्रण से हुई है। और इसका विकास कंप्यूटर प्रौद्योगिकी के साथ तेज हुआ है। यानी GIS पहले तो भूगोल, सर्वेक्षण और मानचित्रण तकनीकों तक सीमित था, लेकिन जब कंप्यूटर प्रौद्योगिकी का विकास हुआ तो उसके साथ तेजी से GIS का विकास भी होता चला गया। GIS के इतिहास को निम्नलिखित मुख्य चरणों में विभाजित किया जा सकता है। ठीक है, वो चरण कौन-कौन से हैं?
GIS के इतिहास के जो चरण हैं वो है आपका प्रारंभिक चरण, प्रारंभिक काल यानी 19वीं सदी के पूर्व यानी कि पहले। फिर इसके बाद आधुनिक युग की शुरुआत 1960 के दशक से होती है। 1970 और उन्नीस सौ, उन्नीस सौ के दशक में, 1980 के दशक में GIS का क्या हुआ यानी कौन-कौन से आविष्कार हुए। 1990 के दशक में GIS का व्यवसायीकरण हुआ और 21वीं शताब्दी में यानी 21वीं शताब्दी में GIS का विस्तार तीव्र गति से हुआ। तो ये पांच चरण हैं GIS के विकास के, इन्हें भी आपको याद रखना है। तो सबसे बात पहले बात करते हैं प्रारंभिक काल की यानी 19वीं शती के सदी के पूर्व की। तो भूगोल और मानचित्रण प्राचीन सभ्यताओं में भी मौजूद थे, यानी प्राचीन समय में भी मानचित्रण किए जाते थे यानी मानचित्र बनाए जाते थे। आप लोगों ने स्ट्रैबो, स्ट्रैबो का नाम सुना होगा, ठीक है। आ, ये दरअसल प्राचीन मानचित्रवेत्ता थे। इसके अलावा आपने टालमी का नाम सुना होगा, ठीक है। यानी पहले जो तकनीक होती थी किसी क्षेत्र के जानकारी प्राप्त करने की, वो आपकी मानचित्र ही हुआ करती थी, ठीक है। और ये जो मानचित्र हुआ करते थे ये लोगों के द्वारा कागज पर स्थानों और भू विशेषताओं को दर्ज किया जाता था, यानी कि लोग इसे बनाते थे अपने हाथ से, कागज पर बनाते थे और उस पर स्थान और उस क्षेत्र की विशेषताओं को दर्ज करते थे, ठीक है। 1800 के दशक में आधुनिक भूगोल और कार्टोग्राफी, कार्टोग्राफी मतलब मानचित्रण की नींव रखी गई। इस समय तक नक्शे आमतौर पर कागज पर हाथ से बनाए जाते थे और सीमित विश्लेषणात्मक दक्ष क्षमता रखते थे। यानी कि 1800 के दशक के समय भी जो मानचित्र बनाए जाते थे वो हाथ से ही बनाए जाते थे और उनकी जो विश्लेषणात्मक क्षमता थी वो कम थी, यानी कि ज़्यादा कम कम डाटा ही हमें इनसे प्राप्त होता था, ठीक है। इसके बाद है आधुनिक युग। आधुनिक युग की जो शुरुआत होती है 1960 के दशक में होती है, ठीक है। 1960 के दशक में कंप्यूटर प्रौद्योगिकी में तेजी से प्रगति होने लगी, जिससे डेटा विश्लेषण और नक्शा बनाने की प्रक्रियाओं में भी सुधार हुआ। यानी 1960 के दशक में नक्शा हम कंप्यूटर की सहायता से कुछ ही मिनटों में बना सकते थे और डाटा डाटा विश्लेषण करने की भी क्षमता बहुत ज़्यादा हो गई थी। उन्नीस में पहला वास्तविक GIS सिस्टम कनाडा में विकसित किया गया।
कब? उन्नीस में। और इसका नाम दिया गया कनेडाई, कनाडाई भूगोल सूचना प्रणाली, यानी कनेडियन जियोग्राफिक इंफॉर्मेशन सिस्टम, यानी सी जी I S कहा गया। इसका उद्देश्य भूमि उपयोग और संसाधनों का प्रबंधन करना था। ठीक है, तो ये आपको याद रखना है कि उन्नीस में जो पहला GIS सिस्टम आया था वो सी जी I S आया था और इसका प्रमुख उपयोग किस किस लिए किया गया? तो भूमि उपयोग और संसाधनों के प्रबंधन के लिए किया गया था। और इसे विकसित किसने किया था? तो रोजर टॉमलिंसन ने विकसित किया था, जिन्हें GIS का जनक कहा जाता है। ये हमने आपको ऊपर भी बताया है। ठीक है, इस प्रणाली ने, यानी सी जी I S जो विकसित हुआ, इस प्रणाली ने नक्शों का डिजिटाइजेशन कर, डिजिटाइज करने, स्थानिक डेटा का विश्लेषण करने और विभिन्न स्रोतों से जानकारी एकत्रित करने की क्षमता विकसित कर दी। किसने? सी जी I S ने तीन चीज़ें की कि जो नक्शे थे उनका डिजिटाइजेशन किया गया, यानी डिजिटल फॉर्म में लाए गए, स्थानिक डेटा का विश्लेषण करने की क्षमता विकसित हुई और विभिन्न स्रोतों से जानकारी व डाटा एकत्रित करने की क्षमता भी विकसित हुई। इसके बाद आता है तीसरा चरण 1970 से और 1980 के दशक में क्या हुआ? तो इस अवधि में कई विश्वविद्यालय और अनुसंधान संस्थान GIS के विकास में शामिल हुए। ठीक है, पहले केवल कनाडा शामिल था, लेकिन अब कई विश्वविद्यालय और अनुसंधान संस्थान भी शामिल हो गए। हावर्ड फिशर ने 1970 के दशक में सिरजी, क्या नाम था? सिरजी, S Y M A P, क्या नाम था? सिरजी, यानी एस वाई एम एफ, इसका फुल फॉर्म होता है साइना, साइनाग्राफिक मैपिंग सिस्टम, और इसे विकसित किया गया था उन्नीस में। ठीक है, इन उन्नीस नामक एक कंप्यूटर प्रोग्राम विकसित किया गया, यानी S Y M A P एक कंप्यूटर प्रोग्राम था जिसे हावर्ड फिशर द्वारा 1970 के दशक में विकसित किया गया था, जो कि शुरुआती GIS में से एक था। ठीक है, उन्नीस सौ बहत्तर संयुक्त राज्य अमेरिका ने पहला उपग्रह लैंडसेट लॉन्च किया, जिससे भौगोलिक सूचना प्रणाली के लिए उपग्रह चित्र और, और रिमोट सेंसिंग तकनीकों का विकास हुआ। हमने दोस्तों आपको रिमोट सेंसिंग के अंतर्गत रिमोट सेंसिंग के विकास के इतिहास को बताया है, तो वहाँ पे भी आप देख सकते हैं कि कौन-कौन से उपग्रह लॉन्च किए गए थे। तो लैंडसेट जो उपग्रह था उन्नीस सौ बहत्तर में यूएसए के द्वारा लॉन्च किया गया था, जिसने रिमोट सेंसिंग तकनीक का विकास तीव्र गति से किया।
1980 के दशक में कंप्यूटर तकनीक के बढ़ते उपयोग ने GIS को और अधिक सुलभ और सटीक बना दिया। यानी कि अब क्या हुआ, जैसे जैसे कंप्यूटर में तकनीक बढ़ती जा रही थी तो कंप्यूटर की जो एनालिसिस करने की क्षमता थी वो लगातार बढ़ती जा रही थी और साथ ही साथ सही और सटीक विश्लेषण करने की क्षमता बढ़ती जा रही थी। इस समय यानी कि 1980 के दशक में इसरी, ई एस आर आई यानी इन्वायरमेंटल सिस्टम्स रिसर्च इंस्टीट्यूट, ठीक है, नाम क्या था याद रखना, इसरी यानी इन्वायरमेंटल सिस्टम रिसर्च इंस्टीट्यूट नामक कंपनी ने, यानी इसरी एक कंपनी थी, ने आर्क ऑब्लिक इन्फो सॉफ्टवेयर विकसित किया जो एक प्रमुख GIS प्लेटफॉर्म बन गया। ठीक है, तो ये भी आपको याद रखना है। संस्था का नाम था इसरी, इसका फुल फॉर्म है इन्वायरमेंटल सिस्टम्स रिसर्च इंस्टीट्यूट, और इस कंपनी ने एक सॉफ्टवेयर सॉफ्टवेयर विकसित किया जिसका नाम था आर्क ऑब्लिक इन्फो, और ये प्रमुख GIS प्लेटफॉर्म या GIS सॉफ्टवेयर बन गया। इसके बाद आता है 1990 का दशक। 1990 के दशक में GIS का व्यवसायीकरण, GIS का व्यवसायीकरण। तो 1990 के दशक में कंप्यूटर और इंटरनेट के विकास के साथ GIS का व्यावसायिक उपयोग तेज़ी से बढ़ने लगा। ठीक है, क्योंकि अब कंप्यूटर में इंटरनेट का इस्तेमाल बहुत तेज़ी से बढ़ रहा था तो GIS का भी व्यावसायिक उपयोग तेज़ी से बढ़ा। अब GIS सॉफ्टवेयर को बड़ी संख्या में उपयोगकर्ताओं के लिए उपलब्ध कराया गया, यानी अलग-अलग तरीके के जो GIS सॉफ्टवेयर होते थे उन्हें अब जो यूजर्स थे उन्हें उपलब्ध उपलब्ध कराया गया, यानी कि कंप्यू GIS का व्यवसायीकरण हुआ। 1999 में इसरी, इसरी का फुल फॉर्म आपको बताया था अभी ऊपर, इन्वायरमेंटल सिस्टम्स रिसर्च इंस्टीट्यूट ने आर्क GIS सॉफ्टवेयर को लॉन्च किया। पहले किसे लॉन्च किया था तो आर्क ऑब्लिक इन्फो था, लेकिन अब 1999 में आर्क GIS सॉफ्टवेयर को लॉन्च किया, जो कि एक अधिक उन्नत और उपयोगकर्ता मित्र GIS प्रणाली थी। यानी कि आर्क GIS सॉफ्टवेयर जो यूजर्स इसे उपयोग करते थे वो बहुत आसानी से और उन्नत तरीके से उसका उपयोग कर सकते थे। ठीक है, यह वैश्विक स्तर पर मानचित्रण और स्थानिक डेटा के प्रबंधन के लिए एक मानक बन गया। कौन? आर्क GIS सॉफ्टवेयर जो था उससे वैश्विक स्तर पर हम मानचित्रण भी कर सकते थे और स्थानीय स्थानिक डेटा का प्रबंधन भी कर सकते थे और उसका एक मानक बन गया। इस समय यानी 1990 के दशक में इस समय GIS को पर्यावरण प्रबंधन, शहरी नियोजन, आपदा प्रबंधन, परिवहन और अन्य कई क्षेत्रों में व्यापक रूप से लागू किया जाने लगा था। यानी कि जैसे जैसे कंप्यूटर, इंटरनेट, अलग-अलग प्रकार के सॉफ्टवेयर ये बढ़ते जा रहे थे, तो यह अलग-अलग क्षेत्रों के प्रबंधन जैसे पर्यावरण प्रबंधन, शहरी नियोजन, आपदा प्रबंधन, परिवहन व अन्य कई क्षेत्रों में व्यापक रूप से प्रयोग किए जाने लगे थे। ठीक है, इसके बाद है 21वीं सदी में GIS, यानी कि 2000 के बाद। तो 2000 के बाद GIS की प्रौद्योगिकी में यानी टेक्नोलॉजी में अत्यधिक उन्नति हुई। विशेष रूप से उपग्रह और जीपीएस, जीपीएस का फुल फॉर्म होता है ग्लोबल पोजिशनिंग सिस्टम। क्या होता है? जी से ग्लोबल, पी से पोजिशनिंग और एस से सिस्टम। प्रौद्योगिकियों यानी टेक्नोलॉजी के विकास के साथ तेजी से हुआ। यानी कि 2000 के बाद अब किनका उपयोग होने लगा? तो उपग्रहों का और जीपीएस का इस्तेमाल होने लगा, जिससे GIS की टेक्नोलॉजी में और वृद्धि होने लगी और उसका तेजी के साथ विकास भी हुआ। इसके बाद क्लाउड कंप्यूटिंग और बिग डेटा के आगमन ने GIS के उपयोग को और विस्तारित किया। अब जटिल स्थानिक डाटा को क्लाउड पर स्टोर और प्रोसेस करना संभव हो गया। ठीक है, तो इससे भी GIS का तेज़ी से इस्तेमाल हुआ। आज GIS स्मार्टफोन ऐप्स, यानी कि जो आपका स्मार्टफोन है उसमें ढेर सारे ऐप्स रहते हैं आपके, तो GIS स्मार्टफोन ऐप्स और वेब आधारित प्लेटफॉर्म के माध्यम से आम उपयोगकर्ताओं तक पहुंच गया है। यानी आप जो स्मार्टफोन लिए हैं उसमें ढेर सारे ऐप्स हैं आपके, और वो ऐप्स सब GIS का ही एक इस्तेमाल करने के लिए लॉन्च किए गए हैं। ठीक है, और जिससे स्थानिक डेटा का उपयोग करना और समझना बहुत सरल हो गया है। ठीक है, जैसे गूगल मैप्स, आपको किसी भी क्षेत्र की लोकेशन जब आपको देखनी होती है तो डायरेक्ट आप गूगल मैप्स पर उस स्थान का नाम डालते हैं और गूगल मैप्स उस स्थान की लोकेशन आपको दिखा देता है, ठीक है। इसके अलावा open street open street map इत्यादि सभी GIS सॉफ्टवेयर ही होते हैं, ठीक है, जो कि आपको जानकारी प्रोवाइड करते हैं। इससे भी आपका GIS का विकास तेज़ी से हुआ। इसके बाद आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस यानी एआई, इसका नाम आप हमेशा सुनते रहते हैं, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस और मशीन लर्निंग तकनीकों का उपयोग GIS में किया जाने लगा, जिससे स्थानिक डेटा का अधिक कुशल विशेष विश्लेषण संभव हो गया है। स्थानिक डेटा का मतलब होता है दोस्तों जो कुछ किसी स्थान विशेष से संभव होते हैं वो स्थानिक डेटा होता है। तो आप देख रहे हैं कि कैसे कैसे नई नई टेक्नोलॉजी का विकास होता गया है, जिससे स्थानिक डेटा का विश्लेषण भी संभव हुआ है। जैसे आज के समय में देखें तो चैट जीपीटी, गूगल असिस्टेंट इत्यादि नई टेक्नोलॉजी आ गई है, जो कि आपकी आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस पर आधारित है, जिसने जिसके माध्यम से आपको कोई भी जानकारी अगर चाहिए तो आप जाकर के उसका उसको टाइप करते हैं, उसका नाम लिखते हैं और उससे संबंधित सारी जानकारी आपके पास उपलब्ध हो जाती है। तो यही आपका GIS का विकास है। और बात करें तो एक व्यक्ति हैं एलोन मस्क, इन्होंने एक प्रोग्राम स्टार्ट किया जिसका नाम है स्टार लिंक प्रोग्राम, और इसमें क्रांति लाने के लिए उपग्रह आधारित इंटरनेट से संपूर्ण पृथ्वी को जोड़ने की योजना बनाई गई है। यानी एलोन मस्क महोदय ने स्टार लिंक प्रोग्राम की मदद से संपूर्ण पृथ्वी को उपग्रह आधारित इंटरनेट से जोड़ने का योजना बनाई गई है। और एलोन मस्क की जो कंपनी है उसका नाम है स्पेस एक्स। तो ये भी आपको याद रखना है, यानी space X company star link programme के माध्यम से संपूर्ण पृथ्वी को उपग्रह आधारित इंटरनेट से जोड़ना चाहती है। इस चित्र में आप देख पा रहे हैं कि इस यहाँ पर पृथ्वी का एक मॉडल दिखाया गया है और चारों तरफ आपको जलते हुए कुछ पॉइंट्स दिखाई दे रहे हैं, चारों तरफ वाइट वाइट कलर के दिखाई दे रहे हैं, यानी ये विभिन्न प्रकार के उपग्रह हैं और इन्हीं उपग्रहों के माध्यम से संपूर्ण दुनिया को नेटवर्क से इंटरनेट के माध्यम से जोड़ा जाने का प्रयास किया जा रहा है। आप दोस्तों इस चित्र में भी देख सकते हैं, इस चित्र को आपने कभी ना कभी देखा होगा, आकाश में लाइन से आपको जलते हुए स्टार्स की तरह दिखाई देते हैं। दरअसल ये एलोन मस्क के द्वारा स्टार लिंक जो प्रोग्राम है उसी को दिखाई दिखाई देते हैं, यानी ये सभी उपग्रह यानी सैटेलाइट्स होते हैं जो जलते हुए आपको दिखाई देते हैं, ठीक है। इसके अलावा अगर हम हिस्ट्री ऑफ GIS की और थोड़ा सा बात करें तो उन्नीस सौ बासठ इसमें रोजर्स टॉमलिंसन के बारे में बताया गया है और इनके बारे में तो आपको पता ही है। इन्होंने Canadian geographical information system launch किया था, इसीलिए इन्हें father of G I S J S कहा जाता है। टर्मोलॉजी की बात करें तो GIS टर्मोलॉजी का जो उपयोग किया था वो किया था उन्नीस सौ पैंसठ में Michael Deke and Dore and Dore Marble ने उपयोग किया था इसका सबसे पहली बार, ठीक है। इसके बाद उन्नीस सौ सड़सठ में Rogers Tomlinson makes video data for decision, यानी कि डाटा के डिसीजन के लिए एक वीडियो लॉन्च किया था, ठीक है। इसके बाद उन्नीस सौ इक्यासी में पहली बार फर्स्ट इसरी, इसरी के बारे में फुल फॉर्म आपको बताया था पहले भी, इसरी कॉन्फ्रेंस हेल्ड सोलह सोलह अटेंडेंस सीट, ठीक है, इसे लॉन्च किया था। इसके बाद उन्नीस सौ बहत्तर में फर्स्ट लैंडसेट सैटेलाइट को लॉन्च किया गया, यानी तेईस जुलाई उन्नीस सौ बहत्तर को यूएसए के द्वारा। उन्नीस सौ उनहत्तर की बात करें तो Esri founded by a Jack and Dora Dangmon को भी इसने लॉन्च किया था, जिसका उपयोग लैंड यूज प्लानिंग में किया गया, ठीक है। इसके बाद है उन्नीस सौ बयासी, उन्नीस सौ बयासी में आर्क इन्फो जो कि इसरी, इसरी नामक कंपनी के द्वारा बनाया गया था और ये कमर्शियल सॉफ्टवेयर पैकेज था, ठीक है। उन्नीस सौ छियासी में मैप इन्फो, कौन सा है, मैप इन्फो को लॉन्च किया गया जो कि एक मैपिंग टूल्स था, ठीक है। तो ये भी आपको याद रखना है। 2004 अब ओपन स्ट्रीट मैप यानी ओ एस एम को लॉन्च किया गया। उन्नीस सौ निन्यानवे में first G I S day celebrate यानी कि GIS दिवस पहली बार उन्नीस सौ निन्यानवे में उन्नीस नवंबर को मनाया गया था, ठीक है। उन्नीस सौ तिरानवे में first web based interactive map launch किया गया था, first web based interactive map भी लॉन्च किया गया, ठीक है। 2005 गूगल लॉन्च्ड गूगल मैप, यानी गूगल मैप को 2005 में लॉन्च किया गया था और 2013 में फर्स्ट GIS मूक, मूक मतलब एम डबल ओ सी, इसका फुल फॉर्म होता है मैसिव ओपन ऑनलाइन कोर्सेज, इसे भी लॉन्च किया गया, ठीक है। तो इस प्रकार दोस्तों आपके GIS की हिस्ट्री रही है। इसके अलावा आपको पता है एआई का इस्तेमाल किया गया, यानी आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस, अब चैट जीपीटी, ठीक है, गूगल असिस्टेंट आदि विकसित टेक्नोलॉजी है जिनके इस्तेमाल से हम विभिन्न प्रकार की जानकारी कुछ ही मिनटों में प्राप्त कर लेते हैं, ठीक है। निष्कर्ष के रूप में अगर हम बात करें तो GIS का इतिहास तकनीकी प्रगति, कंप्यूटिंग शक्ति और मानवीय आवश्यकता के अनुसार विकसित हुआ है। यह प्रणाली आज पूरी दुनिया में विभिन्न क्षेत्रों में उपयोग की जा रही है, जिसमें पर्यावरण संरक्षण, शहरी नियोजन, आपदा प्रबंधन, कृषि, परिवहन और रक्षा आदि शामिल हैं, जिनमें इसका इस्तेमाल बढ़ता ही जा रहा है, ठीक है दोस्तों। तो दोस्तों आज की वीडियो में यहीं तक। आज हमने आपसे बात की कि GIS का इतिहास क्या रहा, इनके पिता कौन थे, ये भी हमने देखा। GIS के इतिहास को हमने पांच चरणों में बांट करके देखा, ठीक है, उनका अलग-अलग हमने एक्सप्लेनेशन भी किया। इसके साथ-साथ हमने आपसे एक चार्ट के माध्यम से the history of GIS को भी देखा और निष्कर्ष के बारे में बात की, ठीक है दोस्तों। तो आज के वीडियो में दोस्तों यही तक। इस वीडियो का जो Pdf का जो लिंक होगा वो वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में और वीडियो के पहले कमेंट में आपको लिंक मिल जाएगा, जहां से डाउनलोड करके आराम से आप पढ़ सकते हैं। तो मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए नमस्कार। आप प्रसन्न रहिए, खुश रहिए, मुस्कुराते रहिए और लगातार सीखते रहिए, कभी अपने लिए तो कभी अपनों के लिए। धन्यवाद। जय हिंद दोस्तों।